Hello friends, welcome to my YouTube channel DNKB popular. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो है केस के रूल के बारे में बताने जा रहा हूँ। इससे पहले मैंने जो है केस के रूल से संबंधित नौ वीडियो बता चुका हूँ। आज जो है ये दसवां वीडियो है। तो दसवें वीडियो में हम लोग जानेंगे रूल्स नंबर थर्टी थ्री का note number three. Note number three में है, यदि जीरन के पहले किसी लाइफलेस थिंग्स का प्रयोग हो तो जीरन के पहले प्रयुक्त लाइफलेस थिंग्स के साथ apostrophe s का प्रयोग कर possessive नहीं बनाया जाता है। जैसे हम लोग इसको एग्जाम्पल के थ्रू से समझते हैं। जैसे एग्जाम्पल है, there is no danger of the roof crashing. तो यहाँ पर जीरन का प्रयोग कहाँ हुआ है? क्रैशिंग के रूप में। और उससे पहले क्या है? रूफ है। और रूफ एक क्या है? नाउन है। और ये एक कैसा नाउन है? नॉन लिविंग थिंग्स है, लाइफलेस थिंग्स है, मतलब जिसमें जीवन नहीं हो। जैसे रूफ, रूफ में छत होता है। तो अगर लाइफलेस थिंग्स अगर आए जीरन के पहले तो उसमें जो है apostrophe s ka prayog नहीं किया जाता है, जैसा कि ये एग्जाम्पल सही है। उसी के नीचे यहाँ पर दूसरा देखते हैं, there is no danger of the roofs crashing. तो यहाँ पर जीरंड आया है और जीरंड से पहले नाउन है रूफ, और इसमें जो है apostrophe s ka prayog किया गया है, जो कि गलत है। अब हम लोग रूल्स नंबर थर्टी फोर को देखते हैं। थर्टी फोर में है possessive प्रोनाउंस possessive एडजेक्टिव के साथ apostrophe s और apostrophe का प्रयोग नहीं होता है क्योंकि ये खुद possessive है। तो possessive प्रोनाउंस और possessive एडजेक्टिव, जैसे कि आप लोग जानते होंगे possessive प्रोनाउन क्या होता है और possessive एडजेक्टिव क्या होता है। जैसे कि यहाँ पर योर जो यूज हुआ है ये क्या है? possessive प्रोनाउंस है। तो ऐसे प्रोनाउंस के साथ जो है apostrophe s या फिर apostrophe का प्रयोग नहीं होता है। जैसे कि अगर हम लोग योर्स डॉटर लिख देते हैं तो ये क्या हो जाएंगे? रोंग हो जाएंगे। और इसी के जगह पर अगर हम लोग योर डॉटर लिखते हैं तो ये क्या होगा? सही होगा। उसी तरीके से हर है, हर एक क्या है? possessive प्रोनाउंस है और इसमें apostrophe s लगा दिया गया है और लवर लिखा गया है, तो ये क्या हो जाएगा? रोंग हो जाएगा। अगर इसके जगह पर अगर हम लोग हर लवर करते हैं तो ये क्या होगा? सही होगा। अब हम लोग इसी को जो है सेंटेंस के रूप में समझते हैं, जैसे कि his wife is more beautiful than yours apostrophe. तो अगर इस तरीके से लिखते हैं, लास्ट में योर्स लिखकर apostrophe देते हैं तो ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। His wife is more beautiful than yours, ये क्या होगा? सही होगा।
अब हम लोग नेक्स्ट रूल पर चलते हैं। Rules number thirty five. Rules number thirty five में है the oblique this that these those plus noun plus of plus noun के साथ apostrophe s ka prayog नहीं होता है। अगर इस तरह का स्ट्रक्चर अगर रहता है किसी भी सेंटेंस में तो उसमें जो है apostrophe s ka prayog नहीं किया जाता है। जैसे कि हम लोग यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू से इसे समझते हैं। This advice of mister Pandey's is important. अगर इस तरीके से लिखते हैं तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर दिस आया है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं the, this, that, this, those, इनमें से कोई एक आया है, दिस आया है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर नाउन है तो यहाँ पर एडवाइस एक क्या है, नाउन है। उसके बाद ऑफ, ऑफ यहाँ पर आया है, उसके बाद क्या है फिर नाउन है, तो यहाँ पर नाउन के रूप में मिस्टर पांडे आया है। तो अगर इस तरीके का एक स्ट्रक्चर हो तो लास्ट में जो है apostrophe s नहीं लगाया जाता है। जैसे कि यहाँ पर लगाया गया है तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। और अगर इस तरीके से लिखते हैं तो ये क्या होगा, सही होगा। This advice of mister Pandey is important. अब हम लोग नेक्स्ट रूल पर चलते हैं। Rules number thirty six. Rules number thirty six में है, यदि किसी नाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो इसके साथ apostrophe s ka prayog सामान्यतः नहीं होता है, अर्थात नाउन नोमिनेटिव केस में प्रयुक्त होता है। जैसे कि हम लोग इसको एग्जाम्पल के थ्रू से समझते हैं। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं नोमिनेटिव केस। आप लोग जानते होंगे केस कितने प्रकार के होते हैं। There are four kinds of case. उसमें से एक है नोमिनेटिव केस, जिसको हम लोग सब्जेक्टिव केस भी कहते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे किड्स, यहाँ पर किड्स में apostrophe आया है तो ये क्या होगा, गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर कोई नाउन सब्जेक्ट के रूप में प्रयुक्त होता है और वो क्या होता है, वो नाउन क्या होता है, नोमिनेटिव केस में होता है, तो ऐसी स्थिति में जो है उसमें apostrophe s ka prayog या apostrophe का प्रयोग नहीं होता है। जैसे कि यहाँ पर apostrophe का प्रयोग हुआ है जो कि रोंग है। उसी तरीके से यहाँ पर किड्स है, इसमें apostrophe s ka prayog हुआ है, ये भी क्या है, रोंग है। और अगर सिर्फ हम लोग किड्स लिखते हैं, सॉरी यहाँ पर apostrophe नहीं होगा, सिर्फ किड्स होगा, इज ए रोमांटिक पोएट, तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब हम लोग इससे संबंधित कुछ नोट को देखते हैं। नोट नंबर वन, कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं। तो नोट नंबर वन में है, जब नाउन्स apostrophe s का अर्थ नाउन्स प्लस नाउन से होता है तो नाउन्स का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में होता है। जैसे कि हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू से इसे समझते हैं। जैसे यहाँ पर क्या कह रहा है, जब नाउन्स का अर्थ, तो यहाँ पर जो है सुधीर में जो है apostrophe s ka prayog हुआ है, सुधीर में जो है apostrophe s ka prayog हुआ है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नाउन्स, तो, तो इसका अर्थ हम लोग ये समझ लेंगे कि nouns plus noun, it means nouns apostrophe S plus noun समझ लेंगे। इसका अर्थ क्या हो जाएगा, nouns plus noun, it means noun का नाउन। जैसे कि यहाँ पर आप समझ सकते हैं Sudhir is a new car, तो यहाँ पर जो है नाउन्स का नाउन्स तो दिख नहीं रहा है, लेकिन यहाँ पर एक नाउन है कार। यही कार जो है यहाँ पर आ जाएगा नाउन्स के नाउन के रूप में, जैसे सुधीर का कार इसके रूप में। तो सुधीर का कार क्या है, नया है। अगर हम लोग इसी को इस तरीके से लिख देते हैं Sudhir is a new car, तो ये क्या हो जाएगा, रोंग हो जाएगा। अब हम लोग नेक्स्ट नोट पे चलते हैं, नोट नंबर टू पे चलते हैं। नोट नंबर टू में है नाउन्स apostrophe s ka prayog name of the owners of some business तथा सम वेल नोन शॉप्स को डिनोट्स करने के लिए किया जाता है। जैसे कि यहाँ पर जो है आप समझ सकते हैं कि अगर शुरू में अगर नाउन्स आता है उसके बाद apostrophe आ जाता है, तो ऐसे नाउन्स जो है वो किसको इंडिकेट करता है, सूचित करता है, कोई name of owners of some business को इंडिकेट करता है तथा सम वेल नॉन शॉप को इंडिकेट करता है। जैसे कि आप यहाँ पर समझ सकते हैं Anil Ambani is gradually increasing, Anil Ambani जो है का व्यापार धीरे धीरे बढ़ रहा है। इट मीन्स अनिल अंबानी, यहाँ पर सिर्फ हम लोग अनिल अंबानी apostrophe s ही दिए हैं, जिससे कि क्या पता चल जाता है कि अनिल अंबानी का व्यापार का पता चल जाता है, अनिल अंबानी का व्यापार जो कि धीरे धीरे चल रहा है। अगर हम सिर्फ इतना लिख देते हैं Anil Ambani is gradually increasing, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, रोंग हो जाएगा। तो ये था आज का वीडियो।